नमस्कार, मेरा नाम Dr Kuldeep Goyal है। मैं एक चाइल्ड स्पेशलिस्ट हूँ और मैं आज अपने यूट्यूब चैनल पर breastfeeding में तरीके कैसे पिलाना है, माँ की पोजीशन, बच्चे की पोजीशन के बारे में बताने जा रहा हूँ। इसके लिए सबसे पहले हमें उस ब्रेस्ट की संरचना को समझना होगा। ब्रेस्ट में जो मेजोरिटी ऑफ पार्ट होता है, इसमें दूध बनाने वाली कोशिकाएं होती हैं और फैट होता है। मेजोरिटी पार्ट यही होता है। उसके अलावा ये जो एरियोला वाला पार्ट है, यहाँ पर दूध की नलिकाएं होती हैं जिसमें दूध इकट्ठा होता है। तो सेल कोशिकाओं में दूध बनकर दूध की नलिकाओं में इकट्ठा होता है और वो nipple के थ्रू बच्चे के मुंह में जाता है। तो इसीलिए जहाँ पर ये जो ब्लैक वाला पोर्शन है एरियोला, इसको दबाने पर ही बच्चे के मुंह में दूध आएगा। अगर केवल बच्चा nipple nipple को चूसेगा तो दूध नहीं आएगा। तो इसीलिए बच्चे को हमेशा एरियोला पूरा मुंह में जाना ज़रूरी है, एरियोला को सक करना ज़रूरी है। इस प्रोसेस में जो दूध बनने का जो प्रोसेस है, इसमें दो मेन हार्मोन रोल प्ले करते हैं। इसमें एक प्रोलैक्टिन होता है। जब बच्चा nipple को सक करता है, एरियोला को सक करता है, तो यहाँ से एक आवेग दिमाग में जाता है। दिमाग से prolactin hormone सीक्रेट होकर ब्लड में आता है। ब्लड के थ्रू वो जो कोशिकाएं हैं दूध बनाने वाली, उनको सिग्नल देता है दूध बनाने के लिए। वहाँ से दूध बनकर इन नलियों में इकट्ठा हो जाता है। तो इसीलिए अब जब भी, भी बच्चा दूध पिएगा तभी दूध बनेगा। अगर बच्चा दूध नहीं पिएगा तो दूध नहीं पिएगा, नहीं बनेगा। तो इसीलिए डिमांड एंड सप्लाई का रूल इधर अप्लाई होता है। Prolactin hormone यूजुअली रात में ज़्यादा बनता है, तो इसीलिए माँ को रात में जितना अच्छे से दूध पिलाएंगी तो दिन के लिए दूध तैयार हो जाएगा। अगर रात को दूध नहीं पिलाएंगी, ऊपर का दूध पिला देगी मदर, तो फिर दिन के लिए दूध या तो कम बनेगा या नहीं बनेगा। तो इसीलिए रात को दूध पिलाना बहुत ज़रूरी होता है। दूसरा हार्मोन जो है वो ऑक्सीटोसिन। जब बच्चा एरियोला वाले पार्ट को चूसता है तो एक दूसरा हार्मोन रिलीज़ होता है, दिमाग में आवेग जाता है, ब्रेन से वो हार्मोन ऑक्सीटोसिन रिलीज़ होता है। ये oxytocin hormone जो है ये एरियोला की जो मांसपेशियां हैं इसमें जाके इनको सिग्नल देता है कि दूध का बहाव इस नलिकाओं से दूध का बहाव बच्चे के मुंह की तरफ करने के लिए। तो जब इसीलिए अगर माँ के पास prolactin hormone की वजह से दूध तो बन गया, अगर oxytocin hormone में कुछ गड़बड़ होगा तो दूध इन नलियों से बच्चे के मुंह में नहीं जाएगा। तो कई बार ऐसा भी होता है कि माँ को ऐसा लगता है कि मेरा दूध कम बन रहा है या नहीं बन रहा है, तो वो oxytocin hormone की वजह से हो सकता है। Oxytocin hormone को जो इफ़ेक्ट करते हैं वो माँ की मानसिक स्थिति से इफ़ेक्टिव होता है। अगर माँ बच्चे के बारे में अच्छा सोचेगी, अच्छे विचार लाएगी, बच्चे से के साथ खेलेगी, उसको प्यार करेगी, और ये अपने अंदर आत्मविश्वास लेके आएगी कि मुझे सिर्फ अपना ही दूध पिलाना है, तो ये oxytocin hormone ज़्यादा रिलीज़ होगा, ज़्यादा रिलीज़ होगा तो दूध भी बच्चे को ज़्यादा मिलेगा बनने के बाद। और अगर माँ को कोई चिंता होगी, तनाव रहेगा, आत्मविश्वास की कमी होगी कि मेरा दूध नहीं आ रहा है, मैं अपना दूध नहीं पिला सकती, तो ये दूध oxytocin कम रिलीज़ होगा, तो बच्चे को बना दूध बना होने के बावजूद भी बच्चे को नहीं मिल पाएगा। इसीलिए फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, उनको ध्यान रखना चाहिए कि माँ को कोई चिंता ना हो, कोई तनाव ना हो। तो माँ की चिंता या तनाव को दूर रखना चाहिए, चिंता और तनाव से, जिससे वो बच्चे को निश्चिंत होकर दूध पिला सके। अब मदर की पोजीशन, मदर किसी भी पोजीशन में बच्चे को दूध पिला सकती है जिसमें वो कंफर्टेबल हो। वो पोजीशन बैठे हुए हो सकती है, लेट के भी हो सकती है, एक साइड करवट लेके लेट के भी हो सकती है, किसी भी पोजीशन में दूध पिला सकती है। बस उसमें ध्यान रखना होता है कि बैक सपोर्ट होना ज़रूरी है, लेटने पर तो बैक सपोर्ट मिल ही जाता है। दूसरा, मदर रिलैक्स होनी चाहिए, फुल्ली रिलैक्स होनी चाहिए, कहीं दर्द नहीं होना चाहिए मदर को, नहीं तो वो रिलैक्स नहीं होगी तो वही oxytocin hormone रिलीज़ होने में दिक्कत आएगी और वो feeding का इशू आएगा। तो इसीलिए मदर को फुल्ली रिलैक्स होना चाहिए, गुड थॉट्स मदर के दिमाग में होने चाहिए। तो ये चीज़ें मदर की पोजीशन के टाइम पे मदर ध्यान रखें। अगर मदर चेयर पे बैठ के दूध पिलाती है तो उसको ध्यान रखना चाहिए कि पैर अगर उसके नीचे की तरफ हो रहे हैं, ये थाई जो है अगर स्लाइडिंग हो रही है, तो बच्चे को जब वो कैरी करे, बच्चे को जब वो गोद में लेगी तो कई बार बच्चा फिसलने का डर रहता है। तो ये जो पैर है ये फ्लोर के पैरेलल होने चाहिए। तो अपने पैरों के नीचे स्टूल वगैरह भी मदर लगा सकती है, जिससे कि वो पैर जो है फ्लोर के, जो थाइज है वो फ्लोर के पैरेलल हो जाए। और अगर बच्चा फिर भी लगता है कि ज़्यादा नीचे है तो नीचे पिलो वगैरह यूज़ कर सकती है। तो इस तरह से चेयर पे बैठ के मदर को बस चेयर पे या फिर अगर आ, पलंग पे भी बैठी है पैर लटका के तो भी ये पोजीशन इस तरह से ही ध्यान रखना होता है कि जो थाइज है वो फ्लोर के लेवल पे आए। अगर माँ बेड वगैरह पे बैठ के बेड बेड पे बैठ के अगर दूध पिलाना चाहती है तो पहले बैक रेस्ट मतलब आ, जो पीठ है उसको सपोर्ट पिलो वगैरह से सपोर्ट देंगे। अगर पैर सीधा रखना चाहती है तो सीधा भी रख सकती हैं, अगर फोल्ड करके कंफर्टेबल है तो फोल्ड करके भी बच्चे को ले सकती है। तो इस तरह से बेड पे एक साइड लेट के कंफर्टेबल हो तो एक साइड लेट के भी माँ दूध पिला सकती है, उसके अलावा सीधा लेट के भी दूध पिला सकती है। अब हमें इसमें बच्चे की पोजीशन, बच्चे की पोजीशन में हमें चार सह ध्यान रखने होते हैं। चार सह में सीधा बच्चे का जो गर्दन, जो सर है वो और पूरी बॉडी एक ही लाइन में होनी चाहिए। समीप माँ के बिल्कुल चिपका हुआ होना चाहिए बच्चा, टमी से टमी टच होना चाहिए, तो बिल्कुल पास चिपका हुआ होना चाहिए। सामने जो बच्चे का मुंह है वो ब्रेस्ट के बिल्कुल अपोजिट होना चाहिए और इसमें जो nipple है वो बच्चे की नोज़ के अपोजिट होना चाहिए, ध्यान रखना है। अगर बच्चे nipple बच्चे के मुंह के अपोजिट होगी तो जब बच्चा मुंह खोल के, आ, बहुत बड़ा मुंह खोल के जब आ, आ, एरियोला को ग्रास्प करने, nipple को ग्रास्प करने की कोशिश करेगा तो ये टंग के पीछे टच होगी, तो उसमें कई बार गैग रिफ्लेक्स होता है, बच्चा वॉमिटिंग सेंसेशन करता है और वो nipple को छोड़ देता है। तो अगर नोज़ के सामने अगर nipple होगा तो ये जो nipple है जब मुंह खोलेगा तो nipple अपर पैलेट को टच करेगा, तो उससे गैग रिफ्लेक्स नहीं होगा और बच्चा आराम से फीड कर सकता है। और चौथा पॉइंट है सहारा, तो बच्चे को पूरा सपोर्ट देना ज़रूरी है। तो सीधा, पूरा बच्चा सीधा होना चाहिए, सामने ब्रेस्ट के अपोजिट होना चाहिए, समीप बिल्कुल माँ के चिपका हुआ होना चाहिए और हाथ से पूरा सहारा देना चाहिए। अब बच्चों को होल्ड करने के तरीके, बच्चे को होल्ड करने के लिए अलग अलग तरीके हैं। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट मैं आपको बताने जा रहा हूँ। क्रेडल होल्ड, क्रेडल होल्ड में जिस साइड बच्चा, जिस ब्रेस्ट से आप फीड करा रहे हैं उसी साइड का आपको हाथ यूज़ करना है, नेक सपोर्ट देना है और हाथ से पूरा बॉडी को सपोर्ट करना है और फिर आपको फीड कराना है। दूसरा तरीका है cross cradle hold. Cross cradle hold में जिस साइड आपको फीड कराएंगे उसका अपोजिट साइड आपको हैंड यूज़ करना है, अपोजिट साइड का हैंड यूज़ करना है। तो इसमें आपको ख़ास ख्याल ये रखना होता है कि जब अपोजिट साइड का हैंड यूज़ करेंगे तो नेक, वो जो सर को सपोर्ट करेंगे तो थंब और फिंगर से करेंगे। अगर बैक साइड से पे हाथ को रखा तो इससे एक रिफ्लेक्स होता है जिससे कई बार बच्चे, हम जैसे ही बच्चे को आगे की तरफ ब्रेस्ट की तरफ लेके जाएंगे तो ये रिफ्लेक्स की वजह से बच्चा पीछे की तरफ आएगा। तो माँ की कई बार कंप्लेंट होती है कि दूध की तरफ ले जाते हैं तो बच्चा मुंह पीछे कर लेता है, दूध नहीं पीता, तो वो इस रिफ्लेक्स की वजह से होता है। तो बच्चे को इस तरह से होल्ड करना है। तो क्रॉस क्रेडल में जिस साइड के ब्रेस्ट से फीड कराना है उसके अपोजिट साइड का हैंड यूज़ करना है। तीसरा फुटबॉल होल्ड। फुटबॉल होल्ड में बच्चे को जिस साइड से फीड कराएंगे उसी साइड का हाथ यूज़ करना है और बस ध्यान रखना है जो मैंने बताया कि जो सर है उसको पकड़ने का तरीका सेम रहेगा क्रॉस क्रॉस क्रेडल होल्ड की तरह, और इस तरह से फीड कराना है। बाकी बॉडी को हाथ से सपोर्ट करना है, पैर पीछे लटके हुए रहते हैं उसको आप पिलो वगैरह से सपोर्ट कर सकते हैं, सपोर्ट दे सकते हैं। तीसरा चौथा है साइड लाइंग। साइड लाइंग में बच्चे को एक हाथ से बच्चे को बिल्कुल सीधा लेट जाएगा माँ के साथ, बच्चा भी बिल्कुल सीधा होना चाहिए, जो कि मैंने चार पॉइंट बताए हैं वो ध्यान रखने हैं, सीधा, समीप, सामने और सहारा। तो वही चार पॉइंट का ध्यान रखते हुए बच्चा बिल्कुल सीधा होना चाहिए, ब्रेस्ट के सामने होना चाहिए और ब्रेस्ट को इस तरह से सपोर्ट करना है, क्योंकि जब माँ लेटी हुई होती है कई बार ब्रेस्ट नीचे की तरफ चला जाता है, तो उसको इस तरह से सपोर्ट करके बच्चे के मुंह के पास लाएंगे। और जब बच्चा एक बार ब्रेस्ट को होल्ड, ग्रास्प कर लेगा, एरियोला को ग्रास्प कर लेगा, उसके बाद ब्रेस्ट का सपोर्ट हम छोड़ सकते हैं। और अगर चाहें तो आ, बच्चे को सपोर्ट दे सकते हैं, चाहे तो हाथ को ऊपर कंफर्टेबल होने के लिए मदर चाहे तो ऊपर की तरफ हाथ भी कर सकती है। अगर वो ऊपर की तरफ हाथ करती है तो ब्रेस्ट की पोजीशन और बच्चे के लिए बेटर हो जाती है फीड करने के हिसाब से। और एक है लेट डाउन, इसमें सीधा मदर लेट के भी फीड करा सकती है, लेकिन इसमें किसी और का सपोर्ट चाहिए। इसमें बच्चे को जब माँ के ब्रेस्ट के पास लेके जाएंगे तो इसमें हमको ध्यान रखना होता है कि बच्चे का जो एंगल ऑफ मैंडिबल है इस पर इस तरह से होल्ड करना है, बच्चे को इस तरह से होल्ड करना है एंगल ऑफ मैंडिबल पे, और बच्चे को फीड के लिए ब्रेस्ट के पास लेके जाना है। जब बच्चा मुंह खोलेगा तो ब्रेस्ट से उसको अटैच कर देना है, और जब फीड लेने लग जाएगा, ग्रास्प कर लेगा एरियोला को अच्छे से, फीड लेने लग जाएगा तो बच्चे को छोड़ सकते हैं। और माँ फिर सीधा केवल एक हाथ से चाहे तो बच्चे को सपोर्ट कर सकती है और जो ब्रेस्ट सपोर्ट है उसको भी छोड़ सकती है। तो ये लेट डाउन पोजीशन इस तरह से होती है। बच्चों में demand feeding होनी चाहिए। यूजुअली वन टू टू आवर्स में बच्चे feeding के लिए डिमांड करते हैं, तो demand feeding करानी चाहिए। चार मिनट से कम या तीस मिनट से ज़्यादा अगर बच्चा फीड करता है तो इसका मतलब अटैचमेंट प्रॉपर नहीं है, तो बच्चे को दोबारा हटा के अटैच करना चाहिए। बच्चे को हमेशा शांत जगह पे फीड कराना चाहिए, क्योंकि अगर बच्चे को किसी चीज़ की आवाज़ वगैरह आती है तो वो दूध पीते, पीना छोड़ देता है और इधर उधर देखने लगता है, फिर थोड़ी देर में भूखा हो जाता है, फिर वो फीड की डिमांड करता है। इससे बच्चा और मदर दोनों परेशान होते हैं। तो आसपास अपने टीवी, मोबाइल वगैरह, कोई गैजेट वगैरह भी यूज़ नहीं करना चाहिए और शांत जगह पे फीड कराना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर मान लो बच्चा जल्दी फीड छोड़ेगा तो शुरुआत में जो मिल्क आता है उसको फोर मिल्क बोलते हैं। इस फोर मिल्क में यूजुअली वाटर ज़्यादा होता है, तो वाटर बच्चे की थ्रस्ट को शांत कर देता है। तो बच्चा थ्रस्ट शांत होते ही अगर वो साउंड सुन के इधर उधर देखने लगता है, दूध को छोड़ देता है। और जो उसके पीछे जो मिल्क आता है, जो बाद में जो मिल्क आता है उसको हिंड मिल्क बोलते हैं। हिंड मिल्क में फैट के कंटेंट ज़्यादा होते हैं, जो कि बच्चे की थ्रस्ट उसको आ, जो हंगर है उसको सेटिस्फाई करते हैं, मतलब भूख को मिटाते हैं। तो बच्चा फीड पूरा लेगा तभी उसकी भूख मिटेगी, और हिंड मिल्क में ही बच्चे को और न्यूट्रिशियस चीज़ें भी हिंड मिल्क में ही मिलती है। तो बच्चे को पूरा दूध पिलाना चाहिए। बच्चे को एक साइड से दूध पिलाने के बाद दूसरी साइड से ज़रूर ऑफ़र करना चाहिए।
दूसरी साइड से, क्योंकि नहीं तो अगर एक ही साइड से दूध पिलाते रहें तो अगर दूसरी साइड से दूध नहीं पीता है तो नेक्स्ट टाइम दूसरे वाले ब्रेस्ट से ही पहले दूध पिलाना है, क्योंकि अगर एक ही साइड से दूध पिलाते रहे, दूसरा वाला ब्रेस्ट से दूध नहीं पिलाए तो वहाँ दूध जमा होने की वजह से उसमें सूजन, दर्द और ये ब्रेस्ट एंगॉर्ज हो जाता है, सूजन दर्द वगैरह हो सकता है, फीवर आ सकता है, माँ को और कई परेशानियाँ भी हो सकती हैं। आ, कई बार बच्चा केवल nipple nipple चूसता है तो बच्चे के मुंह में दूध नहीं जाएगा, जो मैं पहले भी बता चुका हूँ। लेकिन nipple nipple चूसने से कई बार nipple sore nipple हो जाते हैं, तो इसमें हम जो हिंड मिल्क है, जो दूध पिलाने के बाद जब बच्चा छोड़ देता है अपने आप से, तो वो जो आ, मिल्क आता है वही अपने nipple पे लगाएंगे तो उससे sore nipple, जो nipple कट जाते हैं वो धीरे धीरे ठीक हो जाते हैं। अच्छा, तो इसीलिए हमारे को पूरा दूध पिलाना चाहिए। और अगर nipple सोर हो जाए तो आप आ, वो हिंड मिल्क यूज़ कर सकते हैं। Nipple कन्फ्यूज़न हो जाता है कई बार बच्चे को, कई मदर बच्चे को अपना दूध भी पिलाती हैं और बॉटल का दूध भी पिलाती हैं, तो उससे nipple कन्फ्यूज़न हो जाता है। तो क्योंकि बॉटल दूध में nipple जैसे ही मुंह में दबाता है वैसे ही काफ़ी सारा दूध जो है बच्चे के मुंह में आ जाता है, जबकि ब्रेस्ट में उसको एरियोला को आ, सक करना पड़ती है। तो nipple कन्फ्यूज़न की वजह से कई बार बच्चे माँ का दूध पीना कम कर देते हैं, धीरे धीरे कम हो जाता है और दूध वो hormones की वजह से भी कम हो जाता है और धीरे धीरे माँ का दूध आना बंद हो जाता है। पुअर अटैचमेंट, कई बार पुअर अटैचमेंट के क्या क्या साइन हो सकते हैं, जैसे बच्चा nipple nipple सक करेगा, इसका मतलब अटैचमेंट ठीक नहीं है। ब्रेस्ट में मदर को पेन होगा तो भी इसका मतलब अटैचमेंट ठीक नहीं है। बेबी इरिटेबल होगा, फीड रिफ्यूज़ करेगा और फ्रिक्वेंट feeding, थोड़ी थोड़ी देर में बार बार फीड मांगेगा और बहुत फास्ट सकिंग करेगा, बहुत जल्दी जल्दी सक करेगा। लेकिन स्वेलोइंग साइड, जब बच्चा दूध पीता है तो स्वेलोइंग साउंड्स भी आती है, तो वो साउंड्स आपको नहीं सुनाई देंगी। उसके अलावा जब बच्चा मिल्क लेता है तो चीक जो है फूल जाते हैं, तो इसमें अगर पुअर अटैचमेंट होगा, फीड नहीं जा रहा होगा तो चीक्स जो है वो अंदर की तरफ दब जाएंगे, तो ये भी एक पुअर अटैचमेंट का साइन। इसके अलावा इसमें पुअर अटैचमेंट क्यों हो सकता है, तो अगर मदर इंटरेस्टेड ही नहीं है फीड कराने में तो वो ढंग से पोजीशन नहीं बनाएगी और hormones का भी इफेक्ट आएगा, वो फीड नहीं करा पाएगी, तो वो पुअर अटैचमेंट हो जाएगा। इनएक्सपीरियंस मदर है, फर्स्ट बेबी है, तो उसमें भी पुअर अटैचमेंट हो सकता है। और जो बच्चे बॉटल फीड पर ज़्यादा है तो उनमें भी पुअर अटैचमेंट nipple कन्फ्यूज़न की वजह से हो सकता है।
आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और जो भी आपकी क्वेरी हो वो कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। मेरा ये वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए। और इस वीडियो को बनाने में मेरी हेल्प डॉक्टर संगीता रानी, जो Guru Gobind Singh government hospital new Delhi में as a lactational consultant and HOD paediatrics हैं, उन्होंने मेरी बहुत हेल्प की है, उनका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.